पहला कोश्चन फैजी के दर्बार में रहता था मैंने पहले ही कहा है कि यह है GS का Rapid Fire कोश्चन की संख्यार रुकेगी नहीं D option next question निमलिकित पे से which one of the following has become the India's first indigenous development developed vaccine to pre-qualified by World Health Organization सर उसका नाम है Rotavac next question भारत का पहला खादी हाट की सहर में सुरू क्या गया है भाई आज का सेशन है धुआधार 200 question पढ़ने है इस पीड होनी चाहिए Rapid Fire तो भाईया आप Fire हो चुका है बताएगा भाईया इसका answer है D New Delhi next question समिधान के किस अनुच्छेद ने अस्प्रिसेता को समाप्त कर दिया सर एक सेकेंड में Article 17 एक सेकेंड में answer दोस्त Article 17 next समिधान के किस अनुच्छेद ने अस्प्रिसेता को समाप्त किया Article 17 next Hepatitis के माध्यम से फैलता है वाईयू पानी खाना या वैक्तिकत सम्बर भाईया D B option पानी की माध्यम से next अनुच्छेद के तरत Money Bill Money Bill किस अर्टिकल में आता है सर बड़ा असान है 110 में लोग सभा सारे पावर रखता है next जोधपूर के पास ओशिया का मंदीर सर किसके दोरा बनाए गया था ओशिया का मंदीर सर किसके दोरा बनाए गया था भाईया याद रखना ओशिया का मंदीर सर प्रतिहार दोरा एमराल्ड बुद्ध का मंदीर किस देश में इस्थित है थोड़ा तेजी सेंसर करो Emerald बुद्ध का मंदिर किस देश में इस्थित है Sir Emerald बुद्ध का मंदिर इस्थित है आपके D option Thailand में Next उपरी केंद्र The World Epic Center English answer करो Epic Center World का उपयोग हम किस के लिए करते हैं Sir Epic Center का उपयोग भुकम के सेंदर में होता है Epic Center का उपयोग भुकम Next question विस्व में कच्चे पेट्रोलियम का सबसे बढ़ा उत्पादक निमलिखित में से कौन है भाई कच्चे पेट्रोलियम का सबसे बढ़ा उत्पादक इस समय रूस है Next question निमलिखित में से किस भारती राज़ में अंतर राश्ट्री सीमा नहीं है अंतर राश्ट्री सीमा Sir confirm है कि हर्याना में अंतर राश्ट्री सीमा नहीं है ठीक है न भाई तेजी से answer करो share करो share करो बनिहाल किस राज़े का एक महतोपुर परवती दर रहा है तो भईया याद रखना बनिहाल किस राज्य का एक महतोपुर परवती दर रहा है एंसर है आपके A जम्मु कस्मीर इंटरनेशनल डेट लाइन इंटरनेशनल डेट लाइन पर इस्थीत है इंटरनेशनल डेट लाइन इस्थीत है भईया B option 180 degree East सकती की काई क्या है The Unit of Power is Unit of Power is D option वाट है भाई rapid fire आज मैं खेल रहा हूँ अब बताईए गार rapid fire भारती बैंक संग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है भारती बैंक संग की पहली महिला अध्यक्ष B option उसा अनन्त सुप्रमन्यम जब यह सुरू में बनी थी भारत की योजना बद अर्थ विवस्था द्वारा लिखा गया है Planned Economy of India देखो यार जितना तेजी सेंसर करोगे उतना मज़ा आएगा M200 सरग्या Next question प्रित्वी पर दिन और रात की घटना के पीछे क्या कारण होता है बताईएगा Rapid Fire का मज़ा लीजेगा तो भई या दिन और रात की घटना कारण होता है प्रित्वी का Rotation Rotation of their Earth Next question Black Pagoda किस राज्य में इस्थीत है ठीक है राज्य पुनर गठन आयो का N fidelity तो किस ने किया था भईया याद रखेगा राज्य पुनर गठन आयो का N lantern तो फञजल अली ने किया था Next question राज्य भास सदसि की आयू इसे कम नहीं होनीचाहिए किसे कम तो भईया राज्य सभास सदसि की बात कर रहे हो तो 30 साल से कम आप कैसे हो सकते हो next question अगला दुधवा राष्ट्री उद्याद सर कौन नहीं जानता है कि दुधवा उत्तर प्रदेश में है दुधवा उत्तर प्रदेश में next question वितायोग की अवधी के लिए न्युक्त किया जाता है वितायोग कितनी अवधी के लिए न्युक्त किया जाता है भाई वितायोग न्युक्त किया जाता है 5 वर्ज के लिए next question नियोलिथिक लोगों की कौन सी धातु ग्याद थी ये आपको सिंपल question है बता दीजेगा सर नियोलिथिक लोगों को कापर राश्ट कूट वन्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी सर राश्ट कूट वन्स अक्सर NTPC इम पूसता है दानती दुर इसकी राजधानी यदि पूछे तो दोस्त मा ने खेट भया मा ने खेट निमलिखित में से कौन से देश की वित्ती और बैंकिंग प्रणाली नियंत्रित करता है जो लोग लेट आ रहे हैं ना गारेंटी है उनका 25 क्वेश्टन छूट चुका है मात्र आप देखिए 5 मिनट और 25 क्वेश्टन ये है स्पीड निमलिखित में से कौन सी देश की वित्ती और बैंकिंग प्रणाली को नियंत्रित करता है दोस्तों ए ऑप्शन आपके है भारती रिजर बैंक नेक्स्ट क्वेश्टन प्रकास की एक मोनो क्रमेटिक किरण एक सघन माध्यम से एक रेरर माध्यम में जा रही है सघन माध्यम से आपके विरल माध्यम ठीक है सघन माध्यम से विरल तो नतीजितन क्या होगा सब नतीजितन उसका वेग बढ़ जाएगा ए ऑप्शन उसका वेग क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा कब अपनाए गया था थोड़ा तेजी से एंसर करो भाईया भारत के समिधान सभाद और राष्ट गान को कब अपनाए गया था तो इसका एंसर है C 24 जन्वरी 1950 24 जन्वरी 1950 नेक्ट कोईशन दोस्ट एक जहाज का टेरा कोड़ा माडल सिंदू सभेता में कहां से पाए गया है जहाज का टेरा कोड़ा माडल बाई जहाज का टेरा कोड़ा माडल पाए गया है लोथल ठीक है नेक्ट कोईशन निमलिखित में से क्या 20 नूट्रान और 18 इलेक्ट्रान के स राजगी प्रतीक को अपनाया गया है The State Emblem of India has been adopted from State Emblem of India has been adopted from कहां से अपनाये गया है तो अपनाये गया है दोस्तो D. Lion Capital of Asoka है Sarna Next question विख्यात लेख़ कंबन के दर्बार में रहते थे जरा बताएगा कंबन किसके दर्बार में रहते थे मेरे भाई याद रखना कंबन किसके दर्बार में रहते थे तो कंबन दर्बार में रहा करते थे आपके D. Option कुल तोंग प्रतम Next question Combustion is a Engine के अंदर दहन होता है न Combustion होता है न बताओ देखो भाई question चल रहा है Rapid Fire और Rapid Fire का असली मतलब आज मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका answer है B. Exothermic Reaction Next question वित आयो किस आर्टिकल के तहत नुक्त किया जाता है भाई इसका answer हो जाएगा D. Article 280 Next question चालको लिथिक अस्थलों पर पाए गए है भाई इसका answer है A. Chirand Nama का अस्थलों पर जो चालको लिथिक साइट्स पाए गई है वो कहाँ चिरांद Nama का स्थल पर Next question राष्ट्री गीत द्वारा रचीत था किसके द्वारा राष्ट्री गीत रचीत था भाई सभी को पता है सर्राष्ट्री गीत C.Option बंकीम चांचटर जी द्वारा Next question निमलिखित में से किस अधिनियम ने प्रांती स्वायक्तता से सम्मानित किया मतलब भाईया प्रोविंसियल आटो नामी किस से आया तो प्रोविंसियल आटो नामी आया था ग्रॉव्मेंट गॉव्मेंट आफ इंडिया एक 1935 के ताहट Next question बंगाल के गवर्नर जनरल जो भारत के गवर्नर जनरल बने भाईया किस एक्ट के ताहट तो सर लाड बिलियम बैंटिक बना था चार्टर एक 1839 के अंतरगर 1835 में Next question दोस्ट पानी की इस्थाई कठोरता को किसके द्वारा हटाय जा सकता है पानी की इस्थाई कठोरता भाईया एक बार शेयर करो सभी लोग एक बार शेयर करो पानी की इस्थाई कठोरता को दोस्तो किसके द्वारा हटाय जाता है C option sodium carbonate Next question दोस्तो Next किस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में provincial सुरू की गई थी प्रांतों में दो आएक डायर की सुरू की गई थी ये है डायर की डायर की किस अधिक के तथ सुरू हुई थी भाईया A option Government of India Act 1919 Next निमलिकित में से कौन भारती Central Bank है बताइएगा भारती Central Bank निमलिकित में से कौन सा है तो भारती Central Bank है B option Reserve Bank of India Reserve Bank of India भारती Central Bank सर्वोदय योजना तयार किया गया था सर्वोदय योजना किसके द्वारा तयार किया गया था सर एकदम तह बात है कि सर्वोदय योजना तयार करने वाले थे A. जैप्रकाश नारायन जैप्रकाश नारायन अच्छा एक बात है प्रफार्ट के संविधान दौरा इस्थापित क्या गया है भारत के संविधान दौरा इस्थापित क्या गया है दोस्तो अब बताईएगा विधेसी मुद्रा को कौन नियंत्रीत करता है अब बताईएगा विधेसी मुद्रा को नियंत्रीत करता है आपके कौन ये आपका question है यहाँ पे बताईएगा सर विदेशी मुद्रा को नियंतरित करता है RBI, Reserve Bank of India next question, क्रोमोसोम से बने होते हैं भाई देखो, जितने लोग लेट आए हो, 46 question करीब करीब छोड़ चुके हो DNA और प्रोटीन, जब आज 7 बजे का वादा था, तो 7 बजे का मतलब मेरे लिए 7 होता है next question, महान इसनानागार पाया गया है, महान इसनानागार, the great path has been founded भया महान इसनानागार, मोहन जोदरों से, मोहन जोदरों से ही दोस्तो, नितक की मुर्ती भी पाई गई है ये वाले थोड़े जरूरी है, मोहन जोदरों से ही दोस्तो, क्या पाया गया है सभा भवन भी पाया गया है सभा भवन भी पाया गया है और मोहन जोद्रों से ही दोस्तो अनागार, ग्रेनरी भी पाया गया ये तीनों ज्यादा पूस्ता है इसलिए मैंने इनका जिगर कर दिया Next question भारती राष्टी कांग्रेश के अध्यचता करने वाले पहले अंग्रेश थे आज सुबा के NTPC के पेपर में आया था कि पहले मुस्लिम कौन थे तो भाया बदरुदीन तयब जी को कौन भूलेगा अब यहाँ पे पहले अंग्रेश कौन थे ये पूछ रहा है पहले अंग्रेश हुआ करते थे आपके कौन तो भाया जॉर्ज यूल इलाबाद अधिवेशन में जॉर्ज यूल बने थे अगला क्वेशन भारत में पूझी बाजार के लिए नियामक प्राधी करन भाया रेगुलर्टी एथोर्टी कैपिटल मार्केट के लिए कौन है सर कैपिटल मार्केट के लिए है ए से भी कैपिटल मार्केट के लिए है से भी ठीक है ना मुझे तो यहाँ पढ़ने बहुत ज्यादा दिक्कत होता है सर इतना जली जली अचा हैपी कुमार इसलिए क्योंकि यह है रैपिड फायर चलो थोड़ा सा स्पीड धीमे कर देते हैं वो दब फिल्ट्रेशन यूनिट ऑफ किड्नी आरकार्ड तो भाई आप फिल्ट्रेशन यूनिट है नेफरों नेट एक विसेश उचाई भाई इसको सॉल्ब करना अचा दे रहूं यू एंसर है और ध्यान दीजेगा भाई यह आईवी का बैच है जो आपको 77% आफ पे मिलना है अगर आज भर इसकी डेट है आप ले सकते हैं ठीक है नेट कांग्रेस को अंक्लीन थिंग्स किसने कहा था बाई कांग्रेस को अंक्लीन थिंग्स कहा था करज महावीर की मृत्ति हुई थी अब यह क्वेशन इतने टफ नहीं है जिनके लिए कि 20 सेकेंड का टाइम देके गोल सा टाइमर लगा के मैं टिक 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 करवाओ नहीं भाई याद है तो याद है नहीं याद है तो अब क्या उसमें कर सकता हूं मैं बी पावापूरी व कौन सा कोसी का अंग एकल जिलरी द्वारा कभर रहता है याद बताएगा तो भैया वो कौसी का अंग कौन सा आपका बी option वाक्यका ठीक है नेक्सक्ति पहले किस भारती उपगरओ को प्रछेपित किया जाना था भई सबसे पहले आरे भट 1975 इस्वी में ही इसे क्या किया गय क्या था कि मात्रिये 6 माहीं काम कर पाएगा ने 10 रुपए के नोट पे कितनी भासाओं का इस्तेमाल होता है बताईएगा 10 रुपए के नोट पे कितनी भासाओं का rapid fire, मुख, चलो थोड़ा सा speed slow कर देते हैं, मुख ही रूप से वायू मंडल में oxygen वापस आ सकती है, भाया वायू मंडल में oxygen वापस आती है, photo synthesis की वसे चाल को लिथिक अस्थल पाए गए हैं सर चाल को लिथिक अस्थल चीरांद पे next, सम्विधान सभा के कितने सदस्यों ने सम्विधान पर अपने हस्ताक्षर किये, भाय जिस दिन सम्विधान लागू हुआ, 284 सदस्यों ने हस्ताक्षर किये, 284 next, राष्ट्रगान को घटक विधान सभा द्वारा, Constituent Assembly द्वारा, सम्विधान सभा, इसको हम कहेंगे सम्विधान सभा द्वारा कब अपनाय गया, तो भाया, 26 आपके, 24 जन्वरी 1950, राष्ट्रगान को, हाँ, राष्ट्रगान 24 जन्वरी 1950, बिल्कुल एकदम सही एंसर ठीक है न, next question Landholder Society, दोस्तों इसकी स्थापना किस ने की थी, ये भारत की पहली राजनेतिक पार्टी भी मानी जाती भारत की पहली पार्टी, द्वारीकाना टाइगोर, next question, निमलिखित में से कौन सी, कपास के समान है, इन में से कपास के समान कौन साय दोस्त, याद रखना कपास के समान है, C, रेओन, next नेक्स प्लानी नगर नियोजन जो था इनका सबसे महत्वपूर था नेक्स अनोखा पहला अपनी तरह का तैरता हुआ बाजार पच्छ ये क्वेश्चन मैंने पढ़ाया है सभी को याद होगा सर कोलकाता नेक्स नेक्स माइट्रो कांड्रिया को सेल का घर पावर हाउस अपसेल क्यों कहा जाता है पावर हाउस अपसेल भया इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एटीपी को संसलेशित करता है आपके बी ऑप्शन करेक्ट है नेक्स कोईश्चन आक्सफोर द्वारा किस हिंदी सब्द को पर में आया हुआ कोशन है और तब दोस्तों क्या था आधार आधार उस समय था नेशनल लिब्रल फेडरेशन के संस्थापक कौन है नेशनल लिब्रल फेडरेशन के नेशनल लेब्रल दाताओं का समू पाया गया है कहां से पाया गया है सर एक पंक्ती में छे अन्य दाता हडपा से हडपा से दोस्तो आर थर्टी सेवन भी पाये गया और एच टाइप भी पाये गया और दोनों क्या है सिमेट्री सिस्टम है दोनों क्या हैं दोस्त मेरे भाई सिमेट्री मतलब कबरिस्तान ने सिकंदर एसानी की उपाधी किसने धारण की थी सर सिकंदर एसानी की उपाधी उसी ने धारण की थी जिसे हम जनता का चरवाहा भी कहते हैं तो सर जनता का चरवाहा किसे कहते हैं दोस्त उसी को कहते हैं जिस खिलजी के हैं A option ठीक है next question क्या एक budget अधी से याद ये question थोड़ा सा English वाले से करना C option screenshot लेके रख लेना समझ में आ जागा HTML code लिखने के लिए आपको किस program क्या वे सकता होगी HTML लिखने के लिए next नवली नागा मंदीर राष्टकूट ग्यान साला के अमोग वर्स द्वारा बनवाये गया था नव मंदीर का समूग किस राज्य में इस्तित है बस इतना simple सा question बाई नव मंदीर का समूग करनाटक में इस्तित है next निमलिकित में से कौन input output device का प्रतिदित तो नहीं करता है sir input output आपके arithmetic logic unit नहीं है बाकी सभी input output के example है कैसे नहीं रहेंगे आप खुद देख लिजे next निमलिकित में से किस सा सकने मुगल समराथ साजहा दोरा निर्मित लाहोर की मोती मस्जित को एक रत्न भंडार में बदल दिया था दोस्तो रत्न भंडार में बदल दिया था D option महराजा रणजीत सिंग ने आज 200 questions हैं और 8 बजे तक हम लोगों को दोस्तो डेढ़ हजारी students पार होना है आज हमारी भी परिच्छा आपकी भी परिच्छा सेर करेंगे तो यह होगा भारत में महिलाओं के लिए स्थापित पहला विश्यू विद्याल है कौन सा है महिलाओं के लिए याद रखना दोस्तों सन्डिटी विश्यू विद्याल है एसन्डिटी ठीक है ना नेक्स्ट क्वेश्चन यह है किस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में डायर की यह क्वेश्चन दुबारा आ गया या तो इसका एंसर तो हम लोग पने की ज़रुवत नहीं है आर भी आई तेजी से सर्वोदय योजना दो क्वेश्चन रिवाईज हुए तो मजा आ गया मुझे तो बताओ जरा सर्वोदय योजना किसने त्यार किया था सर जैप्रकास नारायन ने सौव क्वेश्चन आज ऐसे आएंगे जो रिवीजन के होंगे सौव क्वेश्चन आज ऐसे आएंगे जो फ्रेस होंगे नेक्ट क्वेश्चन ऑक्सीजन की वैलेंसी दो है सर ठीक है नेक्ट निमलिकित में से कौन भारत के संभीधान दोरा इस्थापित क्या गया है सर भा इनको दो मिनट में खतम कर दूँगा, क्रोमोसोम किस से बने होते हैं, DNA और प्रोटीन के, महा निस्तानागार कहा पाएगा, मोहन जोदरो, भाई यह रिवाईज हो रहे हैं, इसलिए तेजी से करा रहा हूँ, भारती राश्टी का पहला अंगरेज कौन था, जोर्ज यूर, भारत में पूजी बाजार से भी देखता है, ठीक है, यह रिवाईज हो रहा है, इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूँ, कि मैं इनको तेजी से करा रहा हूँ, किस राज्ज ने, अब यहां से नया हो गया, वो पाँच क्वेस्चन यार, बीच में, पाँच MCQ ऐसे आ गये थे पास से साथ, जो रिवाईज हो गया है, मुझसे गलती से प्रिंट में, माफ करिएगा उसके लिए, अब नया क्वेस्चन, किस राज्य सरकार ने, छोटे व्यापारी और कारीगरों को ब्याज मुक्त रिड़ प्रदान करने के लिए, जगन्ना थोड़ू योजना सुरू क ठीक है ना, भौतिक संस्कृति और खेल के छेतर में सहयोग पर किस समू के साथ एक MOU साइन किया है, तो भया केंदरी मंत्री मंडल ने, ब्रिक्स के साथ MOU साइन किया है, ठीक है ना, नेक्ट कोईस्चन, किस कमपनी ने टास्क मेट एप लांच किया है, बीस एकदम निउ क चलिए, एंसर करिए, टास्क मेट एप लांच किया है, दोस्तों, गूगल ने, भारत सहतूत बांध का निर्माण किस देश में करेगा, बताइए जरा, सहतूत बांध का निर्माण किस देश में होगा, भया सहतूत बांध का निर्माण होगा, अफगानिस्तान में, भाया किस राजी सरकार ने राजी की संपूरावादी को कभर करने के लिए स्वास्त साथी स्वास्त योजना का शुरुआध किया है आपके वेस्ट बैंगॉल ने Next Question, भारत के स्वेत क्रांती के जनक, डॉक्टर वर्गिस कुरियन की जनती मनाने के लिए राष्टिरी मिल्क डे कब मनाये जाता है, भाया नेशनल मिल्क डे मनाये जाता है, 26 नवंबर को, याद रखना सभी लोग 26 नवंबर, ठीक है न, अगला question दोस्तों, यह रहा, भारत क सबसे बड़े software निरिया तक TCS के संस्थापक और पहले CEO का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया तो दोस्तों उनका नाम है आपके फकीर चंद कोहली ठीक है ना फकीर चंद कोहली जरूर याद रखेगा फकीर चंद कोहली इसका right answer है next question दोस्त आपका महान फुटबालर डियोगा मरा डोना व्यापक रूप से सभी समय के महानतम फुटबाल खिलालियों में से हेक माने जाते हैं उनका निधन हो गया वो किस देश से हैं भया मेरा डोना से related question आपसे पूछ सकता है वो किस देश से हैं तो मेरे भाई याद रखना मेरा डोना बिलॉंग करते हैं आपके अरजे टीना से next प्रधान वंत्री नरेंद्र मोधी जी ने स्री गुरुनानक देव जी के जीवन पर आदरसो पर एक पुस्तक का भी मोचन किया वो पुस्तक कौन लिखा है क्रिपाल सिंग वो पुस्तक कौन लिखा है क्रिपाल सिंग ने लिखा है next question किसको अंतराष्टी क्रिकेट परिसत के नए स्वतंत्र independent chairman के रूप में चुना गया है independent chairman बने है Greg Barclay यह important question साबित होगा भाई एक बार जड़ा share करो मैं अब एक बार share के लिए तो आपसे request कर सकता हूँ भाई या share करो 1K हम लोगों का हो जाना चाहिए अब ठीक है अगला question थावर चंद्र गहलोत ने transgender लोगों के लिए राष्ट्री पोल्टर लांच किया किस सहर में गरिमा अग्री असेल्टर होम फ्राम ट्रांसजेंडर परसंस लांच किया गया है तो दोस्तो उसका नाम है आपके D option बढ़ोदरा गुजरात दो question का information आपको एक question में मिला किस संगठन को 25 लाग से अधिक लेन देन रजिस्टर करने के लिए platinum partner पुरुसकार दिया गया है ऐसे पढ़ ही नहीं होगे तो भईया इसका answer है B option EPFO next question संभिधान दिवस जिसे राष्टरी कानून दिवस के रूप में भी जाना जाता है किस दिन मनाय जाता है सर उसी दिन मनाय जाता है जिस दिन national milk day भी मनाय जाता है आज के पेपर में आया था कि पंचायती राज दिवस कब मनाय जाता है आज के railway के पेपर में ज़रा बताओ तो 24 अप्रेल किसको नहीं पता है पंचायती राज दिवस next question मेरे भाई किसने डॉक्टर अंबेडगर International Center नई दिल्ली द्वारा निर्मित भारत के संभिधान में चित्र और सुलेक नामक बृत्ट चित्र जारी किया है भाईया ये जारी करने वाले है थावरचंद्र गहलोच जी next question किसने Fit India मिशन के निदेशक एकता विश्णोई की उपस्थिती में Fit India School Week के दूसरे संसकरण को लांच किया है Fit India School Week को लांच किया है दूसरे संसकरण को कीरन रिजूजू ने अपने स्पोर्ट्स मिनिस्टर केंद्री खाद प्रसंसकरण उद्योग मंत्री नरिन सिंग तोमर ने किस जिले में मेगा फूड पर का उद घातन किया है बता हो जरा मेगा फूड पर मेडा मेगा फूड पर का पूरत खला पंजाब Next question Covid-19 महा मारी के कारण पाँच में अंतर राष्ट्री cherry blossom 100 रद्ध कर दिया गया है अब ये किस जिला में होता है आपको इतना बताना है दोस्त बताईएगा देखो दोस्त ये होता है आपके सिला मेगाले में ठीक है आज जीत क्या है नेट पीली भीट टाइगर रिजर्ब भया एक अहीं बार में कह सकते हैं बागो की संख्या दुगनी करने के लिए पहली बार अंतरराष्टी पुरुसका टी एक्स टू जीता है आपके उत्तर प्रदेश ने पीली भीत उत्तर प्रदेश में ही है ठीक है नेक्स्ट कोश्चन दोस्त मेरे भाई अगला कोश्चन सौवा कोश्चन किस राज्य सरकार ने कोविड-19 महाबारी के बारे में लोगों को जागरुक करने के लिए हिम सुर रैपिट फायर में लगो रैपिट फायर में और इस कोड के जरिए 77% आफ है जिसको बैच लेना हो आई बी की तयारी करना जरूर जुड़ेगा उपनिशत काल के राजा अस्वपती कहां के सासक हुआ करते थे ये आपको बताना है सर राजा अस्वपती कहके कहके नामक महा जनपत के नेच्ट वैदिक नदिक कुम्भा काबुल का स्थान निर्धारित होना चाहिए बहिए काबुल का कुम्भा का स्थान सरक काबुल का नाम आते ही तो अफगानिस्तान हो गया नेक्स्ट वैस्ट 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 वैस स स्टोनेचेट से मिलता है आपके पासार विर्ट के राष्ट्री गीत वन्ले मात्रम के रजयिता कौन है आसान है भाईया वंदे मातरम के रजईता है सी बंकिमचन चटो उपाध्याई बंकिमचन चटो उपाध्याई नेक्स कोईशन भारती जंडे के मध में अंकी चक्र का रंग क्या है भाईया मध में जो हम लोग का है वो है नीला ठीक है ना जो चक्र का कलर है दोस्त वो हम लोग के क्या है blue है ठीक है ना जिसमें 24 spokes हैं और जिसके बारे में वर्डन किया था जवाहलान नहरू जी ने जवाहलान नहरू जी ठीक है next question भारती पंचांग का अंतिम महिना कौन सा होता है भारती पंचांग का अंतिम महिना कब होता है तो भारती पंचांग का अंतिम महिना होता है चैट नेक्ट कोईशन राष्टी ध्वज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात क्या है राष्टी ध्वज की लंबाई और चोड़ाई का अनुपात है 3 is to 2 नेक्स्ट कोईश्चन भारती रिजर बैंक की प्रथम महिला डिप्टी गवर्नर कौन बनी है पहली महिला डिप्टी गवर्नर अब अगर यहां पे भाईया शेयर नहीं करोगे न तो मेरा यार देखो एनरजी लगती है यार इतना तेज पढ़ाने में फिर भी एक लोग है करें सर और इस पीड बढ़ा हो अरे जिस दिन आ के यहां बोलोगे न दोस्त लगाता रे घंटे मैं बता रहो मैं सब्द का प्रियोग नहीं कर सकता हूँ कि तुमारे साथ क्या हो जाएगा ठीक है तो बाल किसन मेरे दोस्त थोड़ा सोच समझ करके कमेंट करो क्योंकि मैं कमेंट पे निगाह बनाये रहता हूँ निमलिखित में से किस बैंक में कोई वैक्ती अपना खाता नहीं खोल सकता है कोई वैक्ती अपना खाता नहीं खोल सकता है किस बैंक में भया C आप्शन Reserve Bank of India में नेक्स्ट क्वेस्टन दिती पंचवर्सी योजना में सरवाधिक परिवय किस भाग पर किया गया था ठीक है ना तो बताओ सरवाधिक परिवय किया गया है दोस्तों A आप्शन इंडस्ट्री पे नेक्स्ट पंचवर्सी योजना में किस छेत्र को क्या किया गया है प्रमुकता दी गई थी भाई अगर प्रथम पंचवर्सी योजना को हम लोग कहेंगे तो उसमें प्रमुकता दी गई थी B option agriculture को भारत में कितने राजे तट रेखा से लगे हैं भाया C option नौ राज ये तट रेखा से लगे है ठीक है ना अगला कोश्चन करकरेखा कहा से होकर नहीं गुजरती है सर्करकरेखा किसी भी कीमत पर उड़ीसा से होकर नहीं गुजरती है next question भारत भाई ये question अब पुराना हो गया है इसके लिए मैं cut कर दूँगा B आप ज़रा सोच के आज comment box में बताना मैं थोड़ा confuse करने का काम आज करूँगा आपको बताना है कि कितने राज हैं कितने केंसासित प्रदेश हैं एक option और दे दिया none of these E option भी दे दिया next question दोस 10 degree channel किसके बीच इस्तित है Copa Cup किस खेल से संबन्दित है Copa Cup ठीक है न जो तो बताईए दोस Copa Cup किस खेल को संबन्दित है Copa Cup दोस्तो Football से संबन्दित है next question 3 are Ronaldo, Rivaldo, Ronaldino का संबन्द किस देश की Football टीम से दोस्त इन questions को बनाना फिर आपके सामने ले कर के आना मेहनत का काम है आप जो ये सब्सक्राइब नहीं कर रहे है चैनल, सेर नहीं कर रहे है लाइक नहीं कर रहे है तो यार कभी न कभी महसूस होता है कि यार किस के लिए आदमी काम कर रहा है ठीक है तो ये question D, Brazil से है तीनों Brazil से है पुर्सो की badminton प्रतियोगिता कौन सी है पुर्सो की badminton प्रतियोगिता है थामस कप थामस कप पुर्सो की badminton प्रतियोगिता है अगनी ring of fire ring of fire कहां पाये जाता है अगनी वृत कहां fire पाये जाता है ठीक है ring of fire कहां पाये जाता है ठीक है मैंने पढ़ाया है यह बांधोगर राष्टी उद्दान किस राज्य में इस्तीत है सर सभी को याद है मध्य प्रदेश में इस्तीत है कौन सा राज तीन और से बांगला देश से घीरा है अल्वेज SSC रेलवे का फेवरेट कोश्चन यह रहा है घीरा है आपके D option त्रिपुरा नेक्स्ट कोश्चन दो पारिश्थितकी का अविस्कार किस ने क्या आज यह कोश्चन एंटी पीसी में सायद आया भी था कि आज यह कल वाले एंटी पीसी के पेपर में यह कोश्चन थ भूत जोलोकिया कौनसी है मेरे भाई भूत जोलोकिया सबसे तीखी मिर्च मानी जाती है नेक्स्ट कोश्चन मेरे भाई नेक्स्ट कोश्चन आपके स्क्रीन पे ठीक है अब जड़ा अब जड़ा मेरे दोस्त इसका एंसर बताओ कि भारती राज्यों में निमलिखित में से किस समूँ से करकर रेखा गुजरती भया करकर रेखा गुजरती है राजेस्थान जारखंट पस्चिम बंगाल मिजोरा भारत का कौन सा राजे कुल छेतरफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा है सबसे बड़ा इसमें से कौन है छेतरफल की द्रिष्टी से सर राजेस्था आप्शन के हिसाप से जाएंगे ठीक है न ठीक है अगला कौशन भारत के सबसे उत्तरी भाग से गुजरने वाला च्छांस बहुत सो समझ के एंसर देना भारत का सबसे उत्तरी भाग कौन सा है सर उसे हम कहते हैं इंदिरा कॉल जबकि दच्छिडी भाग को हम क्या कहते हैं इंदिरा पॉइंट कहते हैं और जो इंदिरा कॉल है दोस्त वो 37 डिग्री नॉर्थ से नेक्स्ट कोश्चन मेरे भाई आपके स्क्रीन पे किस हिली स्टेशन का अर्थ वज्रपात अस्थल है वो कौन सा हिली स्टेशन है जिसे हम वज्रपात अस्थल एकदम न्यू कोश्चन मैंने देखा इसको तो मैंने का भाया इसको तो सामिल करना बहुत जरूरी है भाया उसक पहिर सी बात है वो होगा आपका भाग 10 ठीक है भाग आपके 10 ठीक है अनुसुची छेत्रों जन जाती छेत्रों के संचालन से संबंदित है पार्ट 10 नेक्ट कोश्चन बाई ये कोश्चन लंबा है एक सरकार का संघी या एकात्मत रूप में वर्गी करण की साधार पर होता ह अप्शन रिलेशन बिट्विन सेंटर एंड इस्टे उनकेंदर शासित प похथो के कानून किसके द्वारा लागउ किये जाते हैं जिनमें विधहान सभा नहीं होती है यूणीयन territory में पार्या मेंट के दोरा लागू किये जाते हैं ठीक है ना न की उनके chief administrative officer के दोरा वित्ती बजट के घाटे के लिए सरकार दोरा लिया गया रिण क्या होगा भाई सरकार दोरा लिया गया था नेक्श कोईशन आम तोर पर भारती संसत में वित्त बजट कौन प्रस्तूत करता है आम तोर पर जनरली कौन प्रस्तूत करता है आपको ये बताना है तो बहिए जनरली प्रस्तूत करते हैं c option finance minister next question कवक काध्यन किस नाम से जाना जाता है भाई एक बार like करिए एक बार like तो बनता है कवक काध्यन किस नाम से जाना जाता है कवक काध्यन दोस्तो mycology के नाम से जाना जाता है एक बार share आपको अब करना है मेरे दोस्तों अब आपसे एक बार request रहेगा share करना है आप देली देखते हो हम लोग 1200 स्टुडेंट तो लगवाग रोज रहते हैं आज हम लोग को 1500 पहुचना है और ये मदद मैं आपसे मांग रहा हूँ ये मदद मैं खुल के कह रहा हूँ जैसे होता है एक दोस्त एक दोस्त से कहता है मैं आज आपसे खुल के कहता हूँ कि भाई ये मदद आज मुझे चाहिए आप लोग एक बार शेयर कर दीजे मैं यहाँ 20 सेकेंड रुकूंगा मैं यहाँ 20 सेकेंड रुक गया हूँ लेकिन एक बार शेयर कर दीजे कुछ लोग होंगे जो छोड़के चले जाएंगे चले जाएं जो लोग छोड़के जाना चाहरे है 10-20 लोग जिनको लगता है कि मेहनत नहीं होती बोलने में पढ़ाने में वो चले जाएं लेकिन दोस्ट जो मेरे रेगुलर स्टुडेंट है प्लीज माई डियर इस्टुडेंट्स एक बार सेयर करिए मैं 20 सेकेंड के बाद इसका एंसर बताऊंगा सेयर करिए एक बार तो इस क्वेशन का राइट एंसर क्या हो जाएगा दोस्त C. माइकोलाजी ठीक है तो सेयर हो गया होगा मुझे आपकी इमानदारी और आप पे पुल भरोसा है कि अब इस्टुडेंट्स बढ़ेंगे 150 जाते जाते तक हम लोग 1200-1300 से जादा निकल जाएंगे ये मुझे भरोसा है तवचा की सबसे बाहरी परत है भया तवचा की सबसे बाहरी परत को हम लोग epidermis कहते है ठीक है निमलिकित पौधों में से किसकी जड़ों में गाठ होती है किस जड़ों में गाठ होती भया गाठ होती आपके फलिदार पौधों की जड़ों में जितने फल वाले पौधे हैं सब में गाठ होती है निमोनिया मानव सरीर के निमलिकित में से किस अंग को प्रभावित करता है सर यदि निमोनिया हो जाएगा तो वैक्ति का फेपड़ा प्रभावित हो जाएगा Next question आवर्त सांडी में मौजूद एक मात्र तरल गैर धातु कौन है Liquid Non-Metal सर मैंने कई बार बताया है Bromine है Next question संभिधान में हमारे देश का नाम क्या है संभिधान में हमारे देश का नाम क्या है वैया संभिधान में हमारे देश का नाम है India That is भारत Next question आजादी के बाद दुई विभाजित होने वाला पहला राज ये कौन सा था आजादी के बाद सर आजादी के बाद दिवी बिभाजित होने वाला बॉंबे था याद रखना option के इसाब से बॉंबे next कानून के समच्च समानता का अधिकार कौन सा अधिकार है आपका right to equality before law is भाया ये आपका अधिकार है नागरी का अधिकार ये आपका civil right है ये याद रखेगा next question राज सभा की बैठको की अधिक्चता कौन करता है सर राज सभा के बैठक की अधिक्चता vice president करते है vice president इंग्लिस वाले से answer करना vice president यामनी कृष्णमूर्ती एक निपुर प्रतिपादक है किस चीज की भाई यामनी कृष्णमूर्ती का संबंद है भारत नाट्यम से थोड़ा question तेज ही रहेगा आस्ट्रेलिया समू की स्थापना निमलिकित में से किसके प्रशार को नियंत्रित करने के लिए की गई थी सर आस्ट्रेलियन गुरूप बना था chemical और biological weapons को प्रोइभीटेट करने के लिए रोकने के लिए next question मुरूगपा सौण कप का समळ तो मेरा एक फर्श बनता है कि आप से एक बार पूझ दू दोस्तो फुटबाल से DCN ट्रॉफी जरूर याद रखना और क्रिकेट से दोस्तों जो मैंने अभी नोटिस किया है दोस्तों आपको रणजी याद रखना है देवधर याद रखना है जीडी बिडला टाफी जीडी बिडला भी आज के पेपर में मौझूद था इसलिए मुख्य रूप से जिक्र मैं इसी का करूँगा किस सहर का सबसे पुराना और बेहर लोग प्री तेवहार करगा मनाया जाता है करगा कहा मनाया जाता है बहिया बताइएगा किस देश ने जीत लिया है बहिया देश है दोस्त बांगला देश ने जीता है नेक्स्ट आपके question ये रहा प्रसिद उपन्यास pride and prejudice किसने लिखा है भाई मैंने पढ़ाया है अब तो ये मत कहना कि नहीं सर गड़बड हो गया भाईया मैंने पढ़ाया है pride and prejudice d option दोस्तो jane austen के दौरा next question गांधी और इस्टालिन पुस्तक किसने लिखी है गांधी और इस्टालिन भाई बहुत सोच समझ के answer करो इस तरीके के आपके paper में question रहेंगे रहेंगे confirm रहेंगे इस वाले question पे 10 second का समय है दोस्तो एक बार ज़रा share कर दीजे एक बार ज़रा share कर दीजे और मैं आपको देता हूँ कुछ book के ना आपसे मैं पूछना चाहरा हूँ मिताक्षरा का writer बस 10 second के अंदर बताएगा मिताक्षरा का writer कौन है राज तरिंगडी का writer कौन है क्योंकि paper में ऐसे question आ रहे है अर्थ सास्त्र का writer कौन है आसान है ना कुछ आसान है तो कुछ कठीन है गीत गोविंद का writer कौन है 28 तारिक को जो paper हुआ था उसमें पूछा था गीत गोविंद का writer कौन है पदमावत का writer कौन है साथी साथ दोस्त रमैनी का writer कौन है अब जड़ा answer करके बताएगा सर मिताक्षरा की बात करे तो विगानेश्वर मिताक्षरा की बात करे तो विगानेश्वर राज तरहिंगडी की कलहन और सर अर्थसास्त्र की तो सर चाड़क के गीत गोविंदी की बात कर दे सर तो जैदेव जो कि 28 तारिक को पूछा था पदमावत की बात कर दे सर तो मलिक मुहम्मद जैसी और सर रवेनी की बात यदि हम लोग कर देंगे सर तो कबीर दास जी कबीर दास जी ठीक है यह तो इसका एंसर हा और इस question का answer गांधी और इस टालिन किस ने लिखा है भया सी option लुइस फीसर ने लुइस फीसर ने next question www का लगू रूप है किसका लगू रूप है भया वर्ल्ड वाइड वेब वर्ल्ड वाइड वेब टीम ब्रंस ली ने जिसका घाटन किया था next एक वेब पे समाने रूप से होता भाई इंगलिस वाले से इसको answer करना यह पुराना question है मैंने कहा था 100 question revision के भी रहेंगे a option head and body next html किस प्रकार के tag का प्रियोग करता है sir html प्रियोग करता है fixed tag का define by language का next question दोस्तों आपके screen पे यह रहा the bloody slightly bloody slightly what भया bloody slightly a option alkaline ठीक है न और दोस्तों याद रखना RBC को क्या करते है WBC को क्या करते है और platelets को क्या करते है RBC को हम लोग erythrocytes WBC को हम लोग leukocyte platelet को हम लोग thrombocyte भी कहते है next question red cross किसके दोरा इस्थापित किया गया था sir red cross henry dunet कहा है henry dunet yes jh dunet h से henry dunet ही है next question 100 साल का युद किन के बीच लड़ा गया था भाई 100 साल का युद फ्रांस और इंगलेंड के बीच लड़ा गया था 100 साल का युद दोस्तों याद रखना देखो world history के question पूछेगा confirm पूछेगा next question आख देखने से संबंधित है उसी तरह कान किस लिए है भाईया आख देखने से संबंधित है तो कान कान भाईया सुनने से संबंधित है ठीक है सुनने से संबंधित है next question पहला electric railway कब खोला गया था first electric railway की बात हो रही तो भया पहला इलेक्ट्रिक रेलवे खोला गया था डी ओप्षन 1905 में 1925 में ठीक है इलेक्ट्रिक रेलवे की बात है वो मत सोच लेना कि भारत में 1800 तिरपन में खोला गया वो ये नहीं पूछ रहा है वो पूछ रहा है इलेक्ट्रिक रेलवे कुछ लोग उत्साह में गलत क कर जाते हैं next question भाई आप current affair 20 question current affair के फिर 20 question static portion के किस देश ने 2020 ACI प्रसांद सहयोग एपेक नेताओं की बैठक की मेजबानी किये मलेसिया ने next question किसको 2020 के आदित विक्रम बिल्ला कला सीखर पुरुसकार से समानित किया गया है कला सीखर पुरुसकार सना एंसर है डी option नसुरुदीत साह को भाई एक बार शेयर करो एक बार दोस्तों request है अगर आप लोग आज चाह दोगे और यार student power बहुत बड़ी power होती है हम लोग करीब 1200 है हम लोग को आज 1500 पहुचना है यार आप पे मुझे भरोसा है एक बार आज करो आज 1.5 देखा जाया next question डेनियल मेदवेदेव ने आश्ट्रिया के डोमेनिक थीएम को हराकर ATP टूर फाइनल का पुरुसेकल खिताब जीता है चलिए सर ठीक है तो वह किस देश से हैं सर वह देश हैं आपके रसिया से डेनियल मेदवेद next तरुड गोगोई का हाले ही में निधन हो गया वह किस राजी के पुर्व मुख्यमंत्री हैं सर तरुड गोगोई जी B option असम के मुख्यमंत्री हैं तरुड गोगोई next करनाटक के राजेपाल वजू भाई वाला ने किसको डॉक्टर आप साइंस की साइ का उद्गाटन किस सहर में किया गया अब देखलो पूरे पुर्वत्तर का पहला है तो भाई इसका एंसर क्या है डिप्रुगर next question दोस्तों आपके स्क्रीन पे यह रहा दो हजार इकिस में तो भाई याद रखना सोलह में जी सिखर सम्मेलन कि मेजबानी कौन कर रहा है सवधी अरप कौन कर रहा है मेरे वाई तो सवधी अरप next question ठीक है नेश्प भारती जीवन भीमा निगम ने जीवन भीमा पॉलिसी करने के लिए EZNTO के लिए Digital Application आनन्दा सुरू किया है LIC का मुख्याले कहां है Sir LIC का मुख्याले है आपके कहां मुंबई में ठीक है LIC का मुख्याले है मुंबई में Next question दोस्त आपके स्क्रीन पे ये रहा कौन सा सहर देश का पहला सहर बन गया है जिसने अपने मल कीचड़ और सेप्टेश प्रबंदन सेवाओं के लिए आयसो प्रमाड़ पत्र ग्याद किया है दोस्त वो बन गया है आपके D option भू नेश्वार Next question विशु के सबसे बड़े बरदीधारी युवा संगठन NCC ने किस दिन अपना बहत्तरवा इस्थापना दिवस मनाया है NCC National Cadet Cops का बहत्तरवा इस्थापना दिवस भाईया मैं बता दूँ बहत्तरवा इस्थापना दिवस मनाये गया है आपके B option 22 नवंबर को Next question किसके साथ भारत ने 12 वी Counter Terrorism Dialogue आयो जीत किया है 12 हमी Counter Terrorism Dialogue भाईयाद रखना D option European Union European Union के साथ Next question किसको वातयन Lifetime Achievement Award से सम्मानित किया जाएगा कई लोग तो नाम पहली बार सुन रहे होंगे वातयन Lifetime Achievement Award दोस्तो B option रमेज पोखरियाल निसंक रमेज पोखरियाल निसंक जी से ठीक है रमेज पोखरियाल निसंक Next प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने किस देश में रूपे कार्ड का सेकेंड फेज लॉंच कर दिया है सेकेंड फेज भाई याद रखना रूपे कार्ड का सेकेंड फेज लॉंच हुआ है भूटान में Next question दोस्त किस दिन विस्वबाल दिवस मनायी गया आज के साम वाले सिफ्ट में या सूभा वाले सिफ्ट में था की World Book Day कब मनाया जाता है आज के रेलवे के पेपर में आया था World Book Day भाईया बताईएगा World Book डे कब मनाया जाता है comment box में सब लोग जरा बताईएगा world book day किस दिन मनाय जाता है ठीक है next question दोस्ट तो इसका answer क्या है 20 नवंबर 20 वाल दिवस जबकि हमारे यहाँ अगर हम national children's day देखे तब सरह हमारा 14 नवंबर हो जाएगा चाचा नहरू का जनमदीन हो जाएगा ठीक है next question केंद्री अपरत्य शकर और सीमा सुलक बोर्ट CBIC के अध्यच अजीत कुमार ने किस देश में GST भवन का उदगाटन किया है सर जी अश्टी भवन का उदगाटन D option पंच कुला हर्याना में हुआ है next question 2022 फीफा अंडर 17 महिला विसुकप की मेजबानी कौन सा देश करेगा भया महिला विसुकप की मेजबानी D option इंडिया करेगा गोवा की पहली महिला राज्यपाल का नाम क्या है जिनका हाले ही में निधन हुआ है भाई देखो रिवीजन वाला ये question है रिवीजन वाले question का answer क्या है मृदुला सिन्धा मृदुला सिन्धा इसका राइश्ट एंसर है next किस राज्य सरकार ने राज्यों में गायों के संदचन और सनवर्धन के लिए एक गोव कैबिनेट इस्थापित करने का निड़े लिया है गौ कैबिनेट भाई ये गौ कैबिनेट इस्थापित कर रहा है मध्यप्रदेश कौन इस्थापित कर रहा है मध्यप्रदेश इस्थापित कर रहा है एकदम ध्यान से रट लो जरा बताएगा कौन सा राइंग हांसिल किया है तो भहिया इसका answer है आपके C option 63 नेक्ट कोईस्टन महिला उद्दमीता दिवस कब बनाये गया है महिला उद्दमीता दिवस सर महिला उद्दमीता दिवस मनाये गया है आपके D option 19 नवंबर को अच्छा कोई बता सकता है Great Tragedy ये book किसने लिखी है आज मेरे एक मित्र ने challenge किया कि अपने live show में पूछ देना Great Tragedy किसने लिखी है भाई यार नाक नहीं कटनी चाहिए क्योंकि वो मेरा दोस्त भी देख रहा है वो देख रहा है कि आसुतोस पूछता है कि नहीं और सही होता है कि नहीं हाँ मेरे दोस्तों ने बता दिया Z.A. भुटो अमित देख रहे हो ना मेरे दोस्तों ने comment कर दिया Z.A. भुटो Z.A. भुटो ने Great Tragedy लिखी है Next question Mendel को किस रूप में जाना जाता है अब Current Affairs से हटके हम लोग Science और Static पे आ गए Mendel को भाया हम लोग Genetics के जनक के रूप में जाते हैं जानते हैं अच्छा इसी तरह जरा बताईएगा Chemistry का जनक कौन है Chemistry का जनक हम लोग किसको कहते हैं Chemistry का जनक के कारण होता है भाई एक बार Share कर दो आज हम लोग दोस्त निश्चित 1500 पहुँच जाएंगे यदि आप लोग इमानदारी से एक बार मेरे इस effort और इस कोसिस को भाई एक घंटे में आपके लिए 200 questions लेके आता हूँ तो भाई एक बार कौन सार रोग पानी में अधिकता कार भाई या Skin Cancer ठीक है ना Next question Anthophobia निमलिखित में से किस से संबंदित भय है Anthophobia दोस्तों किस से संबंदित भय है Sir Anthophobia C option फूलों से संबंदित भय को हम Anthophobia करते है अच्छा Sir अगर कुता काटने से Sir कुता वाले से Hydrophobia होता है होता है कि नहीं भया Hydrophobia जो पानी से डर हो जाता है कुता काटने पे जो रोग होता है That is Hydrophobia Next question दोस्त Electron को खोने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है जल्दी से Electron, Proton, Neutron की खोज किस ने की भया जल्दी बताएगा Neutrino की खोज किस ने की Sir Electron, ETA, JJ Thompson ने की Sir, Proton, Per, Rutherford ने की Sir, Neutron, Sir Nage, JJ Chadwick ने की और Sir, Electron की खोज ने की इसका एंसर है Oxidation Next आइनो का निर्मार किस से होता है जल्दा बताएगा आइनो का निर्मार से होता है Sir, आइनो का निर्मार होता है Gaining of Electrons से Gaining of Electrons से Next यदि VA, VW, VS क्रमसर धोनी की वायू जल और स्टील में गती है तो बाई ये क्वेशन थोड़ा सा देख के एंसर करो VA आपका किस में है VW, VS धोनी की वायू में है मतलब दोस्तों ये आपका Air है ये आपका Water है और ये आपका क्या है इस्टील है अब आपको बताना है कि धोनी की गती सबसे ज़्यादा किस में रहेगी सर जाहिर सी बात है सबसे ज़्यादा आपकी धोनी किस में चलेगी VA, VW, VS धोनी है तो इस्टील में गती और इस्टील में नेक्स द्वनी के स्रोत और परावर्तन सतर के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए कि हमें इको साउंड सुनाई पड़े सर इक्जेक्ट तो होता है 16.6 मीटर लेकिन सर इसका एंसर क्या हो जाएगा एप्रॉक्सिमेट 17 मीटर नेक्स परमाणु सक्ती से असंबंद खनीज की पाचान कीजिए अडेंटिफाई था मिनरल नॉट एसोसियेटेड विद एटामिक पावर जो एटामिक पावर के साथ एसोसियेटेड नहीं है भाई एक बार शेयर कर दो एक बार दोस्ट शेयर कर दो और मात्र बारह कोश्चन बचे हैं क्या इन बारह कोश्चन में हम लोग दोसो इस्टुडेंट नहीं ला सकते क्या आज हम लोग अपने पूरी छमता का प्रियोग नहीं कर सकते यार मेरे जितने दोस्टो मतलब आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज एक बार शेयर करिए और इसका सही एंसर क्या है दोस्ट क्रोमियम मैं वेट करूँगा आपके शे आधुनिक आन्द प्रदेश के वारंगल पर काकतीव वंस की किस राणी ने सासन किया ता यह जरा बताएगा सर काकतीव वंस की राणी का नाम था रुद्रमा देवी रुद्रमा देवी नाम हुआ करता था ऐस्ट नेक्स कोईस्चन दोस्तों तुगलक वंस के बार किस राज वंस ने भारत में सासन किया किस राज वंस ने भारत में सासन किया जरा इस वंस के founder के भी नाम जरा लिख दीजिए तो सब के founder के नाम एक बार लिख दो तो सर गुप्त वंस का यदि आप बात करेंगे तो स्री गुप्त हो जाएगा खिल जी की बात करेंगे तो जलाल उद्दीन फिरोज खिल जी हो जाएगा मुगल की बात कर देंगे सर तो बाबर हो जाएगा सयद की बात कर देंगे सर तो खिजर खा हो जाएगा ये तो सर इनके founder रहे सर लेकिन इस question का answer हो जाएगा सयद, तुगलक के बाद सयद, क्योंकि हम लोग trick क्या पढ़ते हैं, गुलाब एक trick है छोटा सा, जो मैंने खिले तो सास लो, ये हम लोग trick पढ़ते हैं, तो सर गुलाब से गुलाम वंस, खिले से खिलजी वंस, तो से तुगलक वंस, सास से सयद वंस, लो से लोधी वंस, गुलाब खिले तो सास लो, लो भैया हो गया, next question, चितोड़ गड में विजय इस्तंब का निर्माड किस ने करवाया, सर विजय इस्तंब का निर्माड जैता ने किया था, जैता सर राणा कुमभा का मंत्री हुआ करता था, ये बात हम सभी को याद रखना पड़ेगा, मेरे दोस्त, याद रखना पड़ेगा, next question, 1528 में, 1528 में चंदेरी में राजपूतो को हराया, सर, 1528 में युदुआ था चंदेरी का, 1526 में कौन सा महतपूर युदुआ, 1527 में कौन सा महतपूर युदुआ, 1528 में कौन सा युदुआ, 1529 में कौन सा य पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ जो की बाबर जीता का क्रम आपको लगा दिये नेस्ट कोईस्चन बाई वीच वन आप दे फॉलोइंग पेर इस नॉट करेक्टली मैच सर कौन साइन में से मैच नहीं है बंगाल बिभाजन 1905 में हुआ था मुसलिम लीक का गठन 1906 में हुआ था सूरत बिभाजन और भारत की राजधानी भाया ये वाला तो नहीं हुआ था सूरत में कांग्रेस टूट गई थी इंडियन नेस्टनल कांग्रेस आपके एक्स्ट्रिमिस्ट और मॉडरिस्ट में मतलब गरम दल और आपके नरम दल में लेकिन मेरे भाया ये कब हो गया था और भारत में भारत और बाहर से क्रांतिकारी आंदोलन में सक्री रूप से भाग लेने वाले एक मात्र भारती राजकुमार कौन थे एक मात्र भारती राजकुमार की बात कर रहा है मेरे भाई एक मात्र भारती राजकुमार बताएगा एक मातर भारती राजकुमार कौन हुआ करते थे भाई यार पाँच क्वेस्चन और बचे हैं यदि आप लोग मैं 20 सेकेंड यहां पर रुख जाओंगा यदि आप लोग एक बार लगता है यार कि एक घंटे में 200 क्वेस्चन पढ़ाने में एनर्जी लगती है सर बहुत मेहनत से ट्राई कर रहे हैं हम लोग के सलेक्शन के लिए तो प्लीज यार शेयर कर दो मात्र पाँच क्वेस्चन और 1500 स्टुडेंट बचे है यार 1500 स्टुडेंट बचे है क्या इतना हम लोग नहीं कर सकते और 6 मिनट बचा है अभी क्योंकि 8 बजे अक्षा सर पढ़ाएंगे और उनका समय मैं नहीं ले सकता तो यार एक बार 20 मिनट आप लोग एक बार शेयर कर दो ठीक है ना इस क्वेस्चन का आइंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई इसका आइंसर हो जाएगा D राजा महेंदर प्रताप ठीक है राजा महेंदर प्रताप क्रांतीकारियों से बात है तो मैं समय खराब नहीं करूँगा बताएगा 1924 में कौन सी क्रांतिकारी पार्टी बनी थी 1926 में कौन सी बनी थी उसके अलावा दोस्तों आपको बताना है 1928 में कौन सी बनी थी उसके अलावा दोस्तों आपको बताना है 1949 में कौन सी बनी थी उसके अलावा दोस्तों यहीं पे रुकना नहीं है इन पाँच का जरा एंसर करके बताईएगा सर 1924 में बनी थी HRA कानपूर में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसियेशन सर 1926 में बनी थी नौजवान सभा जिसको भगत सिंग जी ने लाहोर में बनाये था सर 1923 में बनी थी HSRA हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन सर 1949 में बनी थी फारवर्ड ब्लॉक जिसे बनाने वाले कौन थे आपके फारवर्ड ब्लॉक को बनाने वाले थे आपके सुभास्चंद्र बोष जी और 1943 में सर आईन्ने को कौन नहीं जानता है आईन्ने के बारे में ठीक है न आईन्ने के बारे में तो सभी जानते हैं next question किस देश ने दुनिया का पहला 5G नेटवर्क लाउंच करने का फैसला किया है बताईएगा कौन सा देश है दोस्त जिसने 5G नेटवर्क लाँच करने का फैसला किया है भाई एक बार शेयर करना है और काम हो जाएगा और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक हम लोग गेम खेला जाएगा छोटा सा गेम आपको बताना है मेरे दोस्त यह छोटा सा गेम है जरा देखते हैं आपके लिए मैं कुछ संस्था के नाम लिख रहा हूं हेड क्वाटर बस बताना है देखिए कौन बता पाता है जैसे दोस्त सार्क का बताईए तेजी से बताना है रेड क्रॉस का बताईए, सार्क का हेट क्रॉटर आपको बताना है, रेट क्रॉस का आपको बताना है, उसके अलामाद